कितना भी खराब आपका चेहरा क्यों ना हो रखा हो, चेहरे पे झाइयाँ बन रखी हो, पिगमेंटेशन बन रखी हो, काले दाग धब्बे बन रखे हो, झुर्रियाँ बन रखी हो, उम्र के साथ चेहरे की स्किन ढीली पड़ रखी हो, चेहरे का रंग दिन ब दिन सांवला पड़ता जा रहा हो, आपके चेहरे का रंग आपके बॉडी के कलर से भी काला क्यों ना पड़ गया हो, आपके चेहरे पे ओपन पोर्स की समस्या हो, चाहे आपको पिंपल्स आते हो, आज मैं आपको एक ऐसा घरेलू तरीका बताऊंगी जिसको आप रात को सोने से पहले अपने चेहरे पे अप्लाई करेंगे, आपके चेहरे की झाइयाँ जाएंगी, काले दाग धब्बे जाएंगे, स्किन आपकी टाइट बनेगी, झुर्रियाँ Wrinkles आपकी खत्म होंगी, आपके चेहरे का रंग दिन ब दिन निखरता चला जाएगा, चेहरे पे अगर एक्ने दाने पिंपल्स होते हैं वो भी खत्म हो जाएंगे, बिल्कुल बच्चों जैसा एक सार आपका चेहरा हो जाएगा। अगर आपके फेस पे यहाँ झाई पड़ रखी है, यहाँ झाई, यहाँ दाग धब्बे पड़ रखे हैं, रंग बिरंगा सा आपका चेहरा हो रखा है, तो आपका पूरा फेस एक जैसा होगा, आपकी गर्दन का रंग आपके चेहरे से मैच करेगा। किस तरह से आप अपने चेहरे को घर पे ही बिना महंगे प्रोडक्ट्स के निखार सकते हैं, किस तरह से झाइयाँ चेहरे की खत्म कर सकते हैं, वो भी बिना एक भी पैसा खर्च किए, क्योंकि आप कितने भी महंगे प्रोडक्ट क्यों ना लगा लीजिए, जब तक आप उनको लगाते हैं तब तक आपकी स्किन पे हल्का फुल्का थोड़ा बहुत फर्क दिखता है, लेकिन लगातार वो प्रोडक्ट लगाते लगाते हमारी स्किन पतली होती चली जाती है। जब हम उस प्रोडक्ट को लगाना छोड़ते हैं और फिर धूप में जाते हैं तो क्योंकि इस बार हमारी स्किन पतली भी हो रखी है, कमज़ोर भी हो रखी है, धूप और ज़्यादा इफेक्ट हमारी स्किन को करती है। और जितनी झाइयाँ काले दाग धब्बे पहले थे जब हमने वो प्रोडक्ट लगाना स्टार्ट किया, उससे भी कहीं ज़्यादा काले दाग धब्बे झाइयाँ होके हमारे चेहरे पे आते हैं, स्किन और ज़्यादा ढीली पड़ती है क्योंकि इस बार हमारी स्किन कमज़ोर भी हो गई है। तो क्यों ना आप ऐसा कुछ अपने चेहरे पे लगाएं। आपको कुछ ऐसे घरेलू टिप्स बताऊंगी जिसको आप अपने चेहरे पे लगाएंगे, आपके चेहरे की स्किन हेल्दी भी होगी और इसी के साथ साथ काले दाग धब्बे झाइयाँ झुर्रियाँ कालापन भी खत्म होगा और ये जो आपके चेहरे पे निखार आएगा ये परमानेंट रहेगा। ये नहीं है कि आपने नुस्खे लगाना छोड़ दिया तो वापस से आपके चेहरे पे दोबारा से झाइयाँ काले दाग धब्बे बनते चले जा रहे हैं। लेकिन फिर भी आपको अपना skincare करना बहुत ज़रूरी होगा, चाहे आपको फ़र्क क्यों ना पड़ जाए। आप ये तो है नहीं कि आज कितना भी नहा लिया, दो घंटे लगातार नहा लिया, लेकिन फिर तीन दिन नहाना है तो क्या होगा, गंदे तो हम होंगे ही ना, क्योंकि हम एटमॉस्फेयर में रह रहे हैं जहाँ पे धूल उड़ती है। तो आपको जो है skincare तो अपना करते ही रहना है, लेकिन आपका फेस इससे बहुत अच्छे से निखरेगा। रात को सोने से पहले आपने ये लगाना है, ठीक है। बहुत सस्ता आसान घरेलू टिकाऊ आपको तरीका मैं बताऊंगी। तो चलिए बताती हूँ आपको क्या क्या आपने लगाना है। क्या होता है, रात को हमारी स्किन होती है रिपेयरिंग मोड पे, तो अगर रात को कुछ अच्छा आप अपने फेस पे लगाएंगे, कुछ अच्छा करके सोएंगे, तो आपकी स्किन जो है बहुत अच्छी बनेगी। सुबह तक आपकी स्किन पे जो प्रोडक्ट आप लगाएंगे आप बिल्कुल आपके फेस पे रहेगा, आपके फेस के अंदर जाएगा, स्किन को अंदर से अच्छा करेगा, हेल्दी बनाएगा, ठीक है। तो हमको रात को सोने से पहले सबसे पहले तो जो है अपना फेस वॉश कर लेना है। उसके बाद से हमको लेना है विटामिन ई कैप्सूल। अब वीडियो देख के भागना नहीं है, हाँ हमें पता है विटामिन विटामिन ई किस तरह से लगाना, बिल्कुल अलग तरीका, क्या साथ में मिक्स करना है, कैसे अप्लाई करना है, पूरा प्रोसेस बताऊंगी और आपका चेहरा निखरता चला जाएगा, गारंटी के साथ बोल रही हूँ, ठीक है। बीस पच्चीस रुपए का पूरा पत्ता आता है, अभी मेरे पास दो बचे हैं, मैं इसको यूज़ करती हूँ, मुझे बहुत ज़्यादा बेनिफिट देता है विटामिन ई का कैप्सूल। हमने करना क्या होता है, सबसे पहले आपको विटामिन ई का एक कैप्सूल लेना है और इसमें से हमने जो है एक कैप्सूल लिया, फिर आपने निकाला, इसके अंदर से एक ऑयल निकलता है, इसको आपने खाना नहीं है। आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में बीस पच्चीस रुपए में पूरा पत्ता मिल जाएगा, ठीक है। आप जो ये पेस्ट बनाएंगे, अगर आपके बचता है तो आप अगली रात को भी ये अप्लाई कर सकते हैं। एक दो रातें करके देखिए, बहुत अच्छे आपको रिजल्ट मिलेंगे। इस तरह से कट करेंगे या पिन से जो है इसमें छेद करेंगे तो ये इसमें से तेल निकलेगा, ठीक है। ये हमने लिया विटामिन ई ऑयल, ठीक है। इसके बाद आपको जो भी तेल आप यूज़ करते हैं, नारियल का है बहुत अच्छी बात है, मस्टर्ड ऑयल है बहुत अच्छी बात है, या फिर ऑलिव ऑयल है, आलमंड ऑयल है, जो तेल आपके पास है आपने कुछ ड्रॉप्स जो है तेल की इसमें डाल लेनी है। तो हमने एक दो ड्रॉप्स इसमें, जितना ये विटामिन ई का ऑयल है उतना ही हमने जो है इसमें ऑयल भी डाल लिया। इसके बाद से आपको तीसरी चीज़ लेनी है एलोवेरा जेल। आपके पास घर का पौधे वाला है तो आप उसका अंदर का गूदा पल्प ले सकते हैं पौधे में से कट करके, या मार्केट वाला एलोवेरा जेल भी आप ले सकते हैं। जिन जिन के पास एलोवेरा जेल नहीं है तो मैं बिल्कुल आपके लिए गिव अवे करना चाहूँगी। आप कमेंट में मुझे आ, कमेंट्स करना, आप मुझे जिनके कमेंट्स मुझे अच्छे लगेंगे मैं उनको जो है नेम चूज़ करके उनको हम अपने पास से एलोवेरा जेल का या और भी अच्छे skin care products जो हैं हम गिव अवे करेंगे, गिफ्ट भेजेंगे, ठीक है। तो हमने यहाँ पे थोड़ा एलोवेरा जेल लेना जो कि अपने चेहरे के Wrinkles को मिटाता है, दाग धब्बों को मिटाता है, स्किन को टाइट बनाता है, त्वचा को खूबसूरत बनाता है और पिंपल्स को ख़त्म करता है। मैं चम्मच यहाँ पे लेके नहीं बैठी हूँ, मैं लेके आती हूँ, फिर आपको आगे का प्रोसेस बताती हूँ। ओके ओके, तो स्पून में लेके आ गई हूँ। ये हमने सारी चीज़ें ली हैं, इसको अच्छे से हमने मिक्स करना है। एक वाइट जेल जैसा बन के रेडी हो जाएगा। अच्छे से मिक्स करना है ताकि सब चीज़ों की हमको जो है उनके गुण मिले हमें, ठीक है। फिर आपने फेस वॉश करना है और इस तरह से क्रीम जैसा वाइट कलर का बन जाएगा, ठीक है। अपना जो है फे-, मैं फेस वॉश करके बैठी हूँ, आपने वॉश करना है, उसके बाद से अप्लाई करना है। थोड़ा सा लेंगे मॉइस्चराइज़र की तरह, चाहे आपकी स्किन नॉर्मल है, ऑयली है या फिर ड्राई है, तीनों स्किन को ये बिल्कुल सूट करेगा, ठीक है। थोड़ा हमने लिया, फेस पे इस तरह से अप्लाई किया, डेली लगाइए। अगर आपके आंखों पे जो है डार्क सर्कल्स पड़े हुए हैं तो उनमें ये हेल्प करेगा। अगर आपके फेस का रंग काला पड़ पड़ता जा रहा है, दिन ब दिन निखार नहीं है, उस पर ये हेल्प करेगा। अगर स्किन ग्लोइंग नहीं है उस पर ये फ़र्क करेगा, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाएगा, झाइयाँ मिटाएगा, काले दाग धब्बे मिटाएगा, बहुत ही अच्छा आपकी स्किन के लिए रहेगा। आपके जो आईब्रोज हैं उन पे, पलकों पे अच्छे से पूरे फेस पे हमने इसको लगाना है। आपके आईब्रोज को जो है घना करेगा और जो आपकी पलकों को घना करेगा। आपके डार्क सर्कल, जो फ़ोन आजकल हम बहुत ज़्यादा देखते हैं, लेट नाइट तक देखते रहते हैं, जिससे कि बनते हैं डार्क सर्कल्स, उसको भी ठीक करेगा। और आपने अपनी गर्दन पे, फेस पे अच्छे से करना है अप्लाई। और आपने डेली थोड़ा सा लिया, तीन चार मिनट लेके मसाज करना है, जिसके जैसे कि आप लेंगे और बहुत ही जल्दी आपकी स्किन में ऑब्जर्व हो जाएगा। बिल्कुल भी आपको चिपचिपा नहीं लगने वाला है। लेकिन फिर भी अगर आपको चिपचिपा लगता है बाद में सोते टाइम भी, बिल्कुल ऑब्जर्व हो गया है, बिल्कुल चिपचिपापन नहीं है, स्किन एकदम ग्लो कर रही है। आप फिर भी चाहे तो टिश्यू पेपर से टैप टैप करके जो है, अगर आपको ऑयली लगे तो आप इस तरह से टैप टैप करके फिर आपको रात को ऐसे इसको लगे हुए छोड़ना है आपने, फिर इसको धोना नहीं है, ठीक है। बाकी मत करना टैप टैप, ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बहुत अच्छे से आपकी स्किन में ये ऑब्जर्व हो जाएगा। और जो हमारा ये बचता है थोड़ा बहुत जो क्रीम बचेगा, इसको हमने, अगर आप एलोवेरा जेल ले रहे हैं मार्केट वाला तो बाहर भी स्टोर कर सकते हैं, फ्रिज की ज़रूरत नहीं है, या फिर फ्रिज में भी रख सकते हैं। और डेली रात को सोने से पहले हल्का सा लेके मॉइस्चर स्किन पे अच्छे से अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल धीरे धीरे आपकी झाइयाँ पहले हल्की पड़ेंगी, फिर ख़त्म होती चली जाएगी, चेहरे का रंग गोरा बनेगा, स्किन बहुत ग्लोइंग बनेगी, बहुत ही खूबसूरत आपका चेहरा बनेगा, बिल्कुल बच्चों जैसा एक सार बिना दाग धब्बे वाला आपका फेस बनेगा। बस आपने इसको डेली यूज़ करना है। और हमको हमेशा, चाहे हम कुछ भी स्किप कर दें और कुछ अप्लाई करें ना करें, लेकिन हमको Night Skin Care अपना अच्छे से करना चाहिए, ताकि हम जो है रात को सोए तो हमारी स्किन जब प्रिपेयरिंग मोड पे रहे तो हमारी स्किन को अच्छा प्रॉपर मॉइस्चर मिल रहा हो, स्किन के अंदर जाके हमारी स्किन जो है उसको ऑब्जर्व करे, स्किन हेल्दी बने, उसके दाग धब्बे ख़त्म हो, झाइयाँ ख़त्म हो, स्किन ग्लोइंग बने, जो एजिंग साइन है वो इतनी जल्दी ना आए, एजिंग साइन को रोके, स्किन लंबे टाइम तक यंग रहे। तो आपने प्रॉपर तरीके से ये रात को यूज़ करना। कुछ लोग बोलेंगे हमारी स्किन वैसे ही बहुत ऑयली है, हम ऊपर से क्या ऑयल लगाए और भर भर के ऑयल निकलेगा। तो ये बहुत बड़ा कंफ्यूजन है, मैं आपको क्लियर करना चाहती हूँ। लेट मी टेल यू कि जब हम अपनी स्किन पे मॉइस्चर नहीं लगाते हैं तभी हमारी स्किन जो है अंदर से मॉइस्चर निकालती है, क्योंकि हमारी स्किन में अंदर से ड्राइनेस, डिहाइड्रेशन हो जाता है। तो मॉइस्चराइज़र आपने डेली अप्लाई करना है और ये एक ऐसी नाइट क्रीम बनके जो रेडी हुई है जो कि आपके चेहरे के लिए कमाल की रहने वाली है। महंगी से महंगी नाइट क्रीम भी आपके लिए वो नहीं कर पाएगी जो ये कर देगी। तो डेली रात को सोने से पहले अप्लाई करना है, वीडियो लाइक कर देना, जिनका चेहरा खराब होता जा रहा है उनको ये वीडियो शेयर करना है।
ताकि बहुत सस्ते में दो तीन रुपए में उनका क्रीम बन के रेडी हो जाए और उनके स्किन पे दिन ब दिन दिन ब दिन निखार आता चला जाए, ठीक है। तो thank you बोलना है आपने मुझे, बहुत अच्छा मैंने आपको नुस्खा बताया। लड़के हैं चाहे लड़की है, किसी भी उम्र के हैं, बीस तीस चालीस पचास पंद्रह सब यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और कोई भी आपको क्वेश्चन रहता है कमेंट में पूछ लेना, उसी टॉपिक पर जल्दी से जल्दी मैं वीडियो लाने की कोशिश करूंगी। तो दोस्तों मैं ज्योति मिलती हूँ कल आपसे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।